इसमिल्ला इर्वाह्माद इवाहीम, सलाम अलेकुम दोस्तों इंडियस टेस्पोंस्टर की जानिम से आप सबको अपने चैनल में पुछ आप दीद कहता हूँ दोस्तों आज से हम सिलसला शुरू कर रहे हैं जो टीचिंग की असामिया आई हैं के भिके में अलिमेंट्री एंड सिकंडर इजुकेशन डिपार्टमेंट में तक्रीबन मौर देन पाइव तौजन पांच हजार से ज्यादा सामिया हैं और मौतलिफ पोस्ट्स हैं उसके लिए आज का हमारा वीडियो जो है ये P.E.T. Physical Education Teacher आईए 2018 में जो पेपर्ज होए थे दोस्तों तक्रीबन कम्प्लीट पेपर्ज मेरे पास हैं और आज का जो पेपर है ये P.E.T. और इजिनल पेपर P.1 का है दोस्तों इसमें P.1, P.2, P.3 तक जाता है मुक्तलिब डेट्स पर जो पेपर होते हैं तो उसको P1, P2, P3 तो उसको केटेगराइज किया हुआ है आज का पार्ट हमारे पास PET का जो पेपर है उसका पेपर कंपोजीशन में पेडगाजी जो है वो 10% है दस नमबर पेडगाजी का है और तक्रीबन हर पेपर में जितने भी पोस्ट है पेस्ट, सी, टी, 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 एम अगेरा तमाम के लिए ये वीडियो कारमत देखे हूं कि पेडगाजी हर पेपर में होते हैं और आग पार्ट वन है इस पेपर का तो अचले शुरू करते हैं दोस्तों देखें ये देखें पेपर कुछ आपको सही तरह नजर नहीं आ रहा होकर लेकिन मैं जैसे पढ़ता जाओं आप नोट करते जाएं कुछ नमबर वन हमारे पास है देखें दोस्तों ये पेडगाजी फॉर्ट है पिले आपको पेपर देखाता हूं कि मेरे पास कंप्लीट पेपर हैं दोस्तों ये देखें ये कंप्लीट पेपर है ये पहला पेज है जो है ये एक से लेके चे क्विस्टन इसमें है और इस इ 26 से 100 टक पेजिस क्विस्टिन से है कम्प्लीट पेपर हैं वन टू आल तो चलिए हम देखियां दोस्तों इसमें पहला पाट जो है पेड़गोजी क्या है पेड़गोजी का मानी क्या है आपको आना चाहिए पता होना चाहिए ये चीज़े बनीयादी चीज़े ये आपनी याद रखनाए है लेकिन जो आज जो मैं बतानी जा रहा हूँ आपनी इस चीज़ के इस लिए इसी तरीके से त्यारी बहुत ज़्यादा करनी है क्रिश नबर वन को जर देनें दोस्तों क्रिशन नबर वन This is question number one Question number one है The responsibilities to communicate problem मसाइल का पहुंचाना Communicate मैं अपना मसाला किसी को पहुंचाना किसी को बताना किसी को बताना तो इसका यह लिखा हुए है कि The responsibility to communicate problem is the process of counseling Counseling का लबस याद रखे मशावरत को कहते हैं और इस बारे में लाजिमी question आएगा Counseling के बारे में क्योंकि इसमें बहुत सारी question इस topic पर तो इसमें लाजिमी question आएगा अब मशावरत के अब किस्टन को जिस तरह है कि मशावरत हो रही है अब मसाइल का पहुंचाना कि इसकी जिम्वारी है options को जब देके option A लिखा हुआ है Consultant option A और B इस दोनों में बहुत slight difference है एक है Consultant and another one is Counselor Consultant मशावरत देने वाला Consultant अपने training अपने वसलाहियत के बन्याद पर दूसरों को training करना training देना देयर का counselors और आखिरी जो है C नंबर Counselor मशवरा लेने वाला तो इसमें जाहरी बात है कि ये जिम्वारी किसकी है This is the responsibility of Counselor option C Counselor की जिम्वारी है This is the responsibility है कि वह अपने counselor को पहुंचाए तो आपने इन चीज़ों को पढ़ना है Consultant counselor, counselor, parents, counseling इस बारे में आपने जितने भी MCQ जे त्यार करने है Question No.2 को जरा देखे Question No.2 Question No.2 हमारे पास है Which of the following students do their necessary effort for learning Students के मुफ्टरिफ केटिगरीज है जरा देखे के Option One को देखे Option One में लिका हुए Talented बास्सलाहियत Talented बास्सलाहियत स्टूडंस Option B, Intelligent अप्शन C, Motivated Motivated स्टूडंस ये काबिल पर हो सकते हैं नालाइक पर हो सकते हैं लेकिन उन में जज़गा होता है Option D को देखे Will Manage Will Manage तो पिर चलब कुछ इस तरह कि Which of the following students do their necessary efforts अपने कोशश करते हैं Learning के लिए तो इसमें से वो कौन सी किसम के students है जो ज्यादा मेहनत करते हैं अपनी पूरी कोशश करते हैं Learning के लिए तो जाहरी बात है कि Motivated Students Motivated Students होते हैं वो हर तरह से अपना काम निकालनी के कोशश करते हैं Learning चाहता है So the correct option इसमें option C हैं दोस्तों Right Question number 3 को ज़रा देखे Question number 3 Question number 3 हमारे पास है This one The people who like Diversity in Belief Diversity तन्नू को कहते हैं Or Believe अकाइद को कहते हैं वो लोग जो अकाइद में तन्नू पसंद करता है तो कहते हैं Their personality type is Personality types टोटल पांच types हैं इस पे भी आप थोड़ा सा सर्च कर लें Personality types और उनके characteristics लेकिन यहां वो people जो Diversity in Belief लाइक करते हैं तो वो किस किसम के personality type वाले बंदे होते हैं यहां option में जड़ा देखें Option में लिका हुए Openness Option B Agriable Option C A-C-O Option D Agri-C-O Option A is the correct option Openness Open-Minded People Open-Minded People जो होते हैं वो Openness होते हैं They like diversity in beliefs अपने बाकी चीज़े भी study करने हैं कि Agriable type personality यह किस किसम के activities को पसंद करते हैं P-C-O को कि वो किसे पसंद करते हैं और Agri-C-O Question No.4 को जड़ा देखें Question No.4 Question No.4 है The actual involvement of students during classroom instruction enhances Question कुछ इस तरह है कि Act Your Involvement Student जो class में involved हो जाते हैं यह classroom activities के बारे भी लाजिमी question आएगा Classroom activities and classroom management यह याद रखें इस पर बहुत ज़्यादा त्यारी करें लेकिन उस class में जहां जिसमें students हिस्सा लेते हैं teaching के दोरान तो यह किस चीज़ में इजाफ़ करता है enhances करता है Freedom Option A Option B Noise Option B Discipline Option B Retention Option D को आप जड़ा देखें Retention Retention की मानिय है बरकरार रखना अपनी teaching का जो सिल्सल रखो के उसको बरकरार रखने के लिए students का इन्वाल होना इन्टिहाई ही जरुए है तो so the correct option यहाँ पर Option D है दोस्तों Okay question number 5 को जड़ा देखे Question number 5 Question number 5 हमारे पास है Adjustment of an Individual in Diverse Environment Diversity आपको भी मैंने में बता जिये कि Diverse तनू को कहता है Is based on the concept of So options को ज़ा कि Believe, Option B values, Option C Intelligence and Option D Individual differences So this concept is Option D is the correct option and Individual differences Question number 6 को जड़े ज़रा Question number 6 Classroom management देखे Classroom management पर एक और question भी है Classroom management include Set of instructions which are used to maintain Maintain बर करार लगना Class को अपने manage करना है तो इसमें जो तिक्नीक इस्तिमाल करना चाहते हैं वो किस चीज़ को Manage कर रहा है Maintain कर रहा है Option 1 को देके Execution of learning activities Option B Healthy learning environment Option C Student test reserves And Option D Involume Talented students तो यहां पते हैं कि Correct option हमारे पास Option B है Healthy learning environment Class को आप अच्छी तरह manage करना चाहते हैं तो उसका मकसद क्या होता है कि learning का environment हो स्यात्मंदाना हो यानि हर स्टूलन उसमें अच्छी तरह से learn कर सके Question No.7 को देखे हैं Question No.7 Question No.7 तो सही तरह नज़र नज़र नहीं आ रहा है लेकिन उसका मकसद आप थोड़ा सा समझ ले Question No.7 यह देखें After relationship building a counselor should with the counselor to next level Question का मकसद यह है जो Question No.1 में जैसे मैंने आपको बता दिया कि मशावरत के दोरान जब मसाइल कि पेश्चान हो जाती है Counselor को यह Consultant को तो उसके बाद next tip क्या है मसला अब आपने जान लिया कि मसला क्या है तो next tip उस पर आमल करना है तो option B को ज़र देखे Action Pays तो यहांदर correct option is option B है दो so next level is Action Pays Question No.8 को ज़र देखे Question No.8 Question No.8 हमारे पास है It is important in class room that children should learn the rule too Classroom में बच्चों के लिए यह ज़रूरी है कि वो यह rule सीख ले कौन से rule Option No.8 के Speak Clearly Option B Speak Loudly Option C Take Turns in Conversation Yes, the correct option इसमें Option C है दोस्तो Option C is the correct option क्योंकि classroom में हर students को यह rule सीखना चाहिए कि जो conversation हो रहे है teacher और students के दर्मियान यह students in students के दर्मियान तो अपना टर्मियान बारी को कहते है कि उसमें अपनी बारी ले है वो भी उसमें इन्वाल हो जाए तो correct option is option C है दोस्तों अगे देखे question number 9 को जरह देखे question number 9 and the high understanding level can be gained high understanding level can be gained in teaching learning process through teaching learning process teaching, teachers teaching कर रहा है और studying learning कर रहा है तो इस process में understanding level high understanding level कैसे हासिल किया जा सकता है how it can be gained तो options जो दिये गए हैं देखें दोस्तों options जो दिये गए हैं यह देखे hands on activities option 1 को जड़े देखें बग्यों खुद पढ़ने में क्योंकि correct option इसमें option A है hands on activity hands on activity का मतलब है to gain actually by doing not only by learning आप जो कुछ सीख रहे हैं उसको अमली तोर पर भी perform कर ले that is called hands on activities तो यहाँ पर correct option is option A है दोस्तों question number 10 दस और pedagogy का आखिरी question है यह देखे question number 10 this one the task on writing and essay on the out of school children in Pakistan प्राम्दा perspective of poverty हाँ यह लबज और पदर ही क्या लेगा है क्या है blooms cognitive domain यह cognitive domain वगेरा वगेरा यह चीज़े आपने पढ़ना है domains और इसके types वगेरा वगेरा तो यहाँ पर आपको correct option बताता चलो यहाँ पर correct option जो है दोस्तों option B है इसको पढ़ोगे यह तोड़ो मुश्किल टाफिक है बहुत मुश्किल टाफिक है इसको पढ़ना तुस्ता आपको एक और बात बताता है चलो अगर आपने ज्यादा ज्यादा study करनी है तो आपने मेरे चैनल पर जाए ना यह चैनल पर या ऐसा करें मैं चैनल पर भी नहीं ज्या सकते हैं तो simply google में जाएं और वहाँ पर लिखे इस विडियो बाई आनिद्या टेस्क्र representations यह उसलें इसले के मैंने के इसस्ती लैगौइल पर बहुत सारे विडियो प्लोड की तर्शेशंग है उसको अब सर्च पर विवाज कर सकते हैं तो टोब्स ओ, यह ति है आज़ के विडियो इसंट ना सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर लाइज भी करें तेंक यू फार वाचिंग